हेलो फ्रेंड्स, वोकेबलरी के डे टू में आपका स्वागत है। ये मैंने कुछ वर्ड्स लिए हैं जो कि एग्ज़ाम पर्पज से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो हमारा पहला वर्ड है वो है एसेंड। एसेंड मतलब होता है टू गो अप, यानी होता है ऊपर चढ़ना। इसका मतलब होता है ऊपर चढ़ना। ये हमारा एक वर्ब है, ठीक है। सेकंड वर्ड हमारा है टीडीएस। टीडीएस जब भी लास्ट में ओ यू एस होता है तो उससे अपन जान सकते हैं कि ये एक एडजेक्टिव है। एडजेक्टिव का मतलब होता है जो नाउन और प्रोनाउन की क्वालिटी बताता है। तो टीडीएस मतलब होता है बोरिंग, ठीक है। ये क्या है हमारा एडजेक्टिव है। ओ यू एस से हमें पता चल रहा है ये एडजेक्टिव है। टीडीएस मतलब होता है बोरिंग। आप कह सकते हो किसे राम इज वेरी टीडीएस। अब अपन बोले लेसन। लेसन मतलब होता है टू बिकम लेस और टू मेक समथिंग लेस, मतलब या तो कम हो जाना या किसी चीज को कम कर देना। ये भी हमारा एक वर्ब है। फिर हमारा आता है आउटरीच। आउटरीच मतलब होता है a feeling of anger and shock. मतलब एंगर मतलब होता है आपको पता है गुस्सा, ठीक है। फीलिंग, एंगर और शॉक की फीलिंग को क्या कहते हैं? आउटरेज। ये हमारा क्या है? नाउन। एजिटेट। एजिटेट का मतलब होता है to make someone feel worried and angry. किसी को चिंतित कर देना या फिर किसी को एंग्री कर देना। वरिड मतलब क्या होता है? चिंतित। ये भी हमारा क्या है? एक वर्ब है। ये जितने मैंने आपको वोकेबलरी आज बताई है, ये की सारी की सारी मैंने द हिंदू से ली है, जो बैंक के एग्जाम से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को देखना और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.